हम यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट की के बारे में देखेंगे, Digital Signature क्या होता है, Detached Signature क्या है, Clearsign है क्या है, Fingerprints क्या है। तो ये सारे कंसेप्ट्स हम देखने वाले हैं। तो हम उसके लिए कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करने वाले हैं, हम ये जो gpg सॉफ्टवेयर है, GNU Privacy Guard है, वो वाला यूज़ करेंगे। तो ये एक एक करके हम कंसेप्ट्स को प्रॉपरली थ्योरेटिकल भी डिस्कस करेंगे और इसकी प्रैक्टिकल डेमो भी देखेंगे और उसके लिए हम एक लैब कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो हम देखेंगे कि पब्लिक प्राइवेट की क्या होती है। तो हमारे केस में जो हम करेक्टर्स ले रहे हैं इसके अंदर समझने के लिए सारे कंसेप्ट्स, वो हम जो ट्रेडिशनल लोग यूज़ करते हैं वो नहीं यूज़ कर रहे, हमने यहाँ पे अपने ही करेक्टर्स वगैरह बनाए हैं तो उनको यूज़ करेंगे, तो उससे हमें समझना आसान हो जाएगा। तो हमारे पास एक करेक्टर विपिन होगा, जो जब भी हमने किसी चीज़ को Digital Signature या उसको समझना है, सबसे पहले हमें क्या समझना पड़ेगा कि पब्लिक प्राइवेट की क्या होती है, हमारी symmetric की क्या होती हैं या असिमेट्रिक क्या होती हैं, वो समझना बहुत ज़रूरी है। तो ध्यान रखना, जब भी हम पब्लिक प्राइवेट की के कंसेप्ट की बात करते हैं तो पब्लिक प्राइवेट कंसेप्ट में क्या होता है कि हम दो कीज जनरेट करते हैं, दोनों डिफरेंट होती हैं। अगर हम एक की से लॉक लगा देंगे तो हमें उसको अनलॉक किससे करना पड़ेगा, दूसरे वाली की से करना पड़ेगा। जैसे सपोज कि मैंने ये इस टाइप का कंसेप्ट होगा कि इस डोर पे लॉक है और मेरे पास दो कीज़ हैं, अगर मैंने एक की से लॉक कर दिया तो उस की से नहीं ओपन होगा, वो किससे होगा, दूसरे वाली से होगा। इसके ऑपोजिट हमारे पास एक सिमेट्री symmetric keys होती हैं, जिसमें क्या होता है कि मेरे पास एक की होती है, मीन जिस की से मैं अपने रूम को लॉक करूँगा उसी से मेरे को ओपन करना पड़ेगा। तो ये ज़्यादा सिक्योर मानी जाती है पब्लिक प्राइवेट की। तो हम यहाँ पे एक जो विपिन यूज़र है वो क्या करेगा, अपनी पब्लिक प्राइवेट की क्रिएट करेगा। और सबसे एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी हम पब्लिक प्राइवेट की के कंसेप्ट में आते हैं, सबसे पहला आपने ध्यान रखना होता है कि ये जब आप क्रिएट करोगे तो उसमें डिस्ट्रीब्यूट कौन सी करोगे। तो हमेशा ध्यान रखना आपने जो अपनी की डिस्ट्रीब्यूट करनी है वो हमेशा पब्लिक करनी है। तो हम यहाँ पे क्या है, जो विपिन है वो अपनी पब्लिक प्राइवेट की जनरेट करेगा और जो डिस्ट्रीब्यूट कौन करेगा, पब्लिक की करेगा, और अपने पास कौन सी की रखेगा, प्राइवेट की। और ध्यान रखना कोई भी की को हम यूज़ कर सकते हैं encrypt करने के लिए, ए, और अगर हम एक की से encrypt करते हैं तो दूसरी को से हमें क्या करना पड़ेगा, decrypt करेगा। हम इसकी वेरियस एग्जांपल्स लेंगे। और फिर हम जो और करेक्टर्स ले रहे हैं, एक आनंदी का करेक्टर है, एक नन्नू करेक्टर है, एक हमने थीफ बेड एलिमेंट ले लिया जिसको थीफ हम हैकर भी कह सकते हैं, जो कुछ भी ए, तो हम उसको अपना ही नाम दिया थीफ। एक हम और इशू करेक्टर लेंगे बाद में, सर्टिफाइंग अथॉरिटी की तरह ये काम करेगा। तो हमने अपने ही करेक्टर्स वगैरह लेंगे। तो उसके लिए हमने क्या कर रखा है, इसको अभी हम समझते हैं कि इसे हम क्या करने वाले हैं। मीन हम जब पब्लिक प्राइवेट की क्रिएट करेंगे तो हमारे पास अभी इनिशियली हमारे पास एक विपिन यूज़र होगा, एक अनंत का यूज़र होगा। उसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, हमने एक लिनक्स सिस्टम ले रखा है जिसमें सेंटोएस सेवन इंस्टॉल है। तो यहाँ पे विपिन यूज़र मैंने जो इंस्टॉलेशन करते करते टाइम ही क्रिएट किया था, तो मैं एक और यूज़र ऐड कर देता हूँ अनंतिका नाम का। तो मेरे पास ये दूसरा यूज़र है अनंतिका। तो इसको मैं एक छोटा सा पासवर्ड दे देता हूँ, जो कि हालांकि रिकमेंडेड नहीं है कि आपने छोटा सा पासवर्ड देना है। तो मैं इसको अब कोई भी लिनक्स ले सकते हो, उसमें आप दो यूज़र्स क्रिएट कर लीजिए। और फिर हमने क्या करना है, ये एक टर्मिनल से हम एज ए रूट की तरह लॉगिन है, दूसरा टर्मिनल से हम ऑलरेडी विपिन की तरह लॉगिन है। मैं इसको स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ। और तीसरे पे हम क्या करेंगे, टर्मिनल पे अनंत का यूज़र की तरह लॉगिन कर लेंगे। तो सबसे पहला जो हमारा काम होगा, विपिन यूज़र की तरह पब्लिक प्राइवेट की क्रिएट करेंगे, अनंत का यूज़र की तरह पब्लिक प्राइवेट की क्रिएट करेंगे, और फिर हम इसको कन्वर्ट करेंगे डिस्ट्रीब्यूट की। जब हमने विपिन की की ने की को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो हम देखेंगे एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में कन्वर्ट करेंगे उससे पहले, फिर विपिन यूज़र अनंतिका को की भेज देगा और अनंतिका जो है विपिन को भेज देगी, और फिर हम इस तरह स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करेंगे। और फिर हम जो करने वाले हैं कि ये हम कुछ जब हो जाएगा तो कुछ कमांड्स वगैरह जो हम होंगे, कुछ हम विपिन की तरह चलाएंगे, कुछ अनंतिका की तरह चलाएंगे, कुछ दोनों की तरह चलाएंगे। तो वो सारा कुछ हम स्टेप बाय स्टेप कंसेप्ट को लेके चलेंगे। अब पहले सबसे पहले देखते हैं कि अब विपिन ने की क्रिएट कर ली है, तो विपिन ने अपनी जो की जनरेट किया तो उसने प्राइवेट की अपने पास रख ली और पब्लिक क्या है लोगों को भेज दी, ये उसमें इंक्लूडेड है अनंत का भी। तो अब क्या है कि क्यों हमने की है, इसको समझने के लिए हम लेके चलते हैं कि अनंत का जो है अपना कुछ जो डिटेल्स है हम लेके चल रहे हैं कि अपनी जो बैंकिंग आईडी है, पासवर्ड है, वो विपिन को भेजना चाहती है। पर आजकल हमेशा security जो एक मेजर इशू है, तो वो क्या चाहती है कि भाई कोई भी उसका डाटा चोरी ना कर सके, इस केस में हम लेके चलेंगे जो थीफ है वो उसको डाटा चोरी ना कर सके। इवन अगर उसको डाटा मिल भी गया है तो वो उसको क्या करे, यूज़ ना कर सके। तो वो क्या करेगी जो अनंत का है, सपोज ये वाला एक डाटा है कि हमारे पास, हम एग्जांपल के तौर पे ले रहे हैं कि ये कुछ बैंकिंग आईडी है और ये वाला कुछ पासवर्ड या passphrase है। तो अनंत का क्या करेगी, ये जो इंफॉर्मेशन है क्रिटिकल है, इसको encrypt कर देगी। कौन सी की से, विपिन की जो पब्लिक की है, जो विपिन ने उसको भेजी थी, या कई बार हम इन कीज़ को सर्वर्स पे रख देते हैं, वहाँ से उसने विपिन की की को डाउनलोड कर लिया था, तो उसने क्या किया, उसको encrypt कर दिया विपिन की की से। जैसे encrypt करेगा तो ये हमारे पास उसका जो इंफॉर्मेशन का फॉर्मेट चेंज हो जाता है, जिसको हम साइफर टेक्स्ट भी बोलते हैं। तो इसने क्या कर दिया, encrypt कर दिया। अब क्या है, जो ये जो इनक्रिप्टेड है ये चीज़ विपिन को भेज देगी, तो विपिन क्या करेगा, ये जो इनक्रिप्टेड है उसको क्या करेगा, वहाँ पे उसको decrypt करेगा। कौन सी की को यूज़ करके, प्राइवेट की को। विपिन की प्राइवेट की किसके पास है, विपिन के पास ही है। तो वो इसको क्या decrypt कर लेगा, उसके पास जो वो सेंसिटिव जो बैंकिंग आईडी जहाँ वो पासवर्ड है उसके पास आ जाएगा। पर सपोज ये डाटा हाथ लग गया है, ये वाला इनक्रिप्टेड डाटा थीफ के हाथ में लग गया, तो थीफ, थीफ के पास तो विपिन की नहीं होगी ये प्राइवेट की, वो क्या करेगा, अपनी की को यूज़ करके उसको प्राइवेट को decrypt करने की कोशिश करेगा, तो ये नहीं होगा। तो सबसे पहला यूज़ हमारा जो पब्लिक प्राइवेट की का है वो क्या है कि अपने डाटे को encrypt करना है और दूसरा decrypt कर देता है सिक्योरली इंफॉर्मेशन सेंड करने के लिए। फिर हम पहले और कंसेप्ट में मूव करने के कि Fingerprint क्या होता है, Digital Signature क्या है। अब सबसे पहली हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो हमने क्या करना है, विपिन यूज़र की तरह पब्लिक प्राइवेट की क्रिएट करनी है, अनंत का यूज़र की तरह क्रिएट करनी है। तो फिर हम अगले वाले कंसेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये एक मेजर स्टेप है कि हमने जो लैब सेटअप करनी है उसके लिए हमारे पास दोनों के पास ये, ये हमारे क्या होनी चाहिए, पब्लिक एंड प्राइवेट की होनी चाहिए।